नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। तो बेटा आप लोगों ने अपने ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दे दिए हैं, अब आप वेट कर रहे हो अपने रिज़ल्ट का और इसके साथ ही साथ सी यू ई टी एग्ज़ाम का। तो बेटा आपका सी यू ई टी एग्ज़ाम होने वाला है जुलाई मंथ में और आप लोगों के लिए इस वीडियो में मैं लेकर के आई हूँ मुगल चित्रकला, उन सभी बच्चों के लिए जो C U E T fine art exam देने वाले हैं, जो fine arts से अपना BFA bachelor degree करने वाले हैं। इससे पहले बेटा मैंने आपको आपका fine art का सी यू ई टी का syllabus अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है वीडियो, और इसके अलावा जो आपका पहला टॉपिक था राजस्थानी चित्रकला को भी मैं अपलोड कर चुकी हूँ, उस पर कुछ एम सी क्यू क्वेश्चंस मैं लेकर के आऊँगी। आज हमारा जो दूसरा टॉपिक है मुगल चित्रकला, उसको हम पढ़ेंगे। लेकिन बेटा उससे पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। मुगल चित्रकला का जो जन्म है, जो इसका उत्थान है, जैसा कि मुगल नाम से ही पता चल रहा है कि जब हमारे कंट्री में मुग़ल साम्राज्य था उस वक्त की कला को हम बोल देते हैं मुग़ल कला, यानी कि वो कला जो अकबर, जहांगीर, शाहजहां के समय पर हुई। ठीक है, अब मुग़ल दरबार को किसने ऐसे मतलब भारत में मुग़ल दरबार की स्थापना बाबर ने करी थी, आपने हिस्ट्री में पढ़ा है। लेकिन बाबर के समय की कोई भी कला आप लोग जो है यहाँ पर नहीं पढ़ते हैं, नहीं देखते हैं कि बाबर के समय का कोई चित्र आप पढ़ रहे हो। क्यों? क्योंकि बाबर सिर्फ चार साल ही यहाँ पर रहे थे। 1526 में उन्होंने मुग़ल साम्राज्य की स्थापना करी और 1530 में उनकी मृत्यु हो गई। हम क्या पढ़ते हैं कि बाबर ने एक बाबरनामा लिखा जो कि तुर्की भाषा में लिखा, मतलब बाबर को बहुत सी भाषाओं का ज्ञान था तो उसने तुर्की भाषा में अपनी आत्मकथा बाबरनामा के नाम से लिखी। बाबर के बारे में हम सिर्फ इतना ही पढ़ते हैं। उसके जो उसका बड़ा बेटा था हुमायूं, वो गद्दी पर बैठा, यानी कि उसने शासन संभाला। उस वक्त जब हुमायूं गद्दी पे बैठा तो वो तेईस साल का था। हुमायूं का भी जो जीवन था वो संघर्ष के साथ रहा, आप लोगों ने अपनी हिस्ट्री में पढ़ा होगा। मैं फिर से अगर बता दूं तो हुमायूं के जो बाकी के तीन भाई थे उन्होंने बगावत कर दी, कोई किसी से मिल गया, किसी से मिल गया, गद्दी के लिए युद्ध होने लगा। तो बाबर ने भी बहुत ज़्यादा समय हमारे यहाँ पर शासन नहीं किया, उसको शेरशाह सूरी ने हरा दिया था। लेकिन हुमायूं की क्या थी कि चित्रकला में रुचि थी, तो वो क्या करता था कि जब युद्ध पे जाता था तो अपने चित्रकारों को अपने साथ ले जाता था और उनसे चित्र बनवाता था। ठीक है, तो अब इस समय एक ग्रंथ की बात आ जाती है, हमजा नामा, हमजा नामा। तो हमजा नामा जो ग्रंथ है ये, इसमें ईरान के बादशाहों का इतिहास इस ग्रंथ में एक तरह से दिखाया गया है और इसके अंदर बहुत सुंदर सुंदर चित्र बनाए गए हैं। हमजा नामा जो ग्रंथ है या जो पोथी चित्रण हुआ उसकी शुरुआत जो थी वो हुमायूं ने अपने समय पे कर दी थी, लेकिन उसका जो कार्य कंप्लीट करवाया वो करवाया अकबर ने, ठीक है। यानी कि वो जो पुस्तक थी उस पर चित्रण हुमायूं के समय में शुरू हो गया, लेकिन हुमायूं की मृत्यु हो गई, लेकिन वो हमजानामा कंप्लीट नहीं हुआ। अकबर राजा बना और उसने फिर उसके अंदर चित्रकारी कराई और वो बहुत ही ज़्यादा फेमस हुई अकबर के काल में। अकबर के काल में जो जो फेमस चीज़ें हैं वो हमजानामा और अकबरनामा, ये दो पोथी चित्र जो हैं वो बहुत ज़्यादा फेमस है। और अकबरनामा का भी जो एक चित्र है सलीम का जन्म, वो बहुत फेमस है। अब यहाँ पर आप पढ़ रहे हो कि अकबर काल कला के लिए स्वर्ण काल कहलाया, बस यही चीज़ यहाँ पे गलत है। हमारी चित्रकला की बहुत सी बुक्स ऐसी हैं जिसके अंदर थोड़ी थोड़ी सी गलतियाँ पाई जाती हैं, तो वो हमको दो तीन बुक्स से ऐसे पढ़ के टैली करना पड़ता है कि कौन सी चीज़ें सही हैं। तो जो मुग़ल कला का स्वर्ण युग है वो अकबर के काल का नहीं है, वो है जहांगीर के काल का। जहांगीर वही है सलीम, अकबर का बेटा, ठीक है बेटा। तो अकबर के काल में हमने इस चीज़ को देखा। अकबर के काल के जो चित्रकार हैं अगर आप वो देखोगे तो वो थे मीर सैयद अली, अबुल समद सिराजी, दसवंत बसावन, तारा, हरवंश, बाल मुकुंद, मिस्किन, फारूक चेला, खेमकरण। अकबर के समय पे बहुत सारे हिंदू चित्रकार थे और कुछ गुजराती कलाकार भी थे। यानी कि अकबर अपने दरबार में हिंदू, मुस्लिम, गुजराती और सभी चित्रकारों को एक तरह से वो आश्रय देता था। जो भी चाहता था वो उसके दरबार में जा सकता था और चित्रकारी कर सकता था, क्योंकि अकबर को खुद भी चित्रकारी बहुत ज़्यादा पसंद थी। अकबर के बाद जो उसका बेटा हुआ जहांगीर, वो उससे भी बड़ा चित्र प्रेमी हुआ, दूरदर्शी हुआ, विद्वान हुआ, न्यायप्रिय हुआ और उसको तो चित्रकला को परखने की भी क्षमता उसके अंदर थी। जहांगीर नामा में जहांगीर का एक जगह पे उल्लेख है, वो कहता है कि अब मैं किसी भी चित्र को देख के बता सकता हूँ कि वो चित्र किस उस्ताद ने यानी कि किस चित्रकार ने बनाया है, ठीक है। उसको मतलब कला की इतनी पहचान हो गई थी। शाहजहां जो था, शाहजहां था जहांगीर का बेटा। जहांगीर का बेटा शाहजहां की रुचि जो थी वो चित्रकला में नहीं थी, उसकी रुचि थी वास्तुकला में, यानी कि स्थापत्य कला में, यानी इमारतें बनवाने में। तो चित्र तो बने और बहुत ज़्यादा चित्र बने, लेकिन उनकी किस्म अच्छी नहीं थी। क्यों? क्योंकि उसकी रुचि भी नहीं थी चित्रकला में, तो उसको पता नहीं चित्र अच्छे बन रहे हैं गंदे बन रहे हैं, लेकिन जैसे बन रहे हैं बस बन रहे हैं, एक तरह से कारखाने चल रहे हैं चित्र बनाने के। उसकी रुचि थी स्थापत्य कला में और उसने अपने समय में बहुत सी इमारतों का निर्माण करवाया। जैसे आप लाल किला देखते हो, जामा मस्जिद देखते हो दिल्ली में ही, ठीक है। अब उसके बाद यानी कि दारा शिकोह था, जो उसका शाहजहाँ का पुत्र था। शाहजहाँ के और भी पुत्र थे, लेकिन दारा शिकोह ऐसा पुत्र था जिसको कला में, संस्कृति में मतलब रुचि थी। लेकिन दारा शिकोह की जो मृत्यु थी वो औरंगजेब ने कर दी। जैसा कि आपको सभी को पता है, औरंगजेब ने अपने सभी भाइयों की मृत्यु मतलब एक तरह से सभी को मार दिया था, उसके बाद वो गद्दी पे बैठा था। तो औरंगजेब जो था वो कट्टर मुस्लिम था और उसने जो कला थी यानी कि चित्रकला थी उसको इस्लाम के विरुद्ध घोषित कर दिया। इस्लाम के विरुद्ध वो कला को समझता था, इसलिए उसने बहुत से कलाकारों को मरवा दिया या फिर अपने राज्य से निकाल दिया। एक तरह से मुगल कला का जो पतन है वो औरंगजेब के समय पे हो गया। मुगल कला की शुरुआत हुमायूं के समय पे हुई और जो उसका अंत हुआ वो औरंगजेब के समय हुआ। अब मुगल आर्टिस्टों के कुछ नाम जो आपसे पूछे जा सकते हैं वो है मीर सैयद अली, ख्वाजा अब्दुल समद सराजी, दसवंत बसावन, तारा हरवंश राम, बाल मुकुंद मिस्किन, फारूक चेला, खेमकरण, सांवला नंद, माधव केशव, भीम। ये सारे जो भी नाम अभी पढ़ रही हूँ ना मैं, सांवला नंद, माधव केशव, ये सारे गुजराती कलाकार हैं जो अकबर के समय पे थे। अब मुगल कला में चित्र कौन से बने? तो मुगल कला में सबसे पहले तो सभी चित्र बने। सभी होता है पोर्ट्रेट, है ना, व्यक्ति चित्र भी जिसको बोला जाता है, और अगर समझाने के लिए बोलूँ तो पोर्ट्रेट ड्राइंग, जैसा कि आप अपना पासपोर्ट साइज फोटो बना लो, यानी किसी व्यक्ति विशेष का चित्र विभिन्न एंगलों से, ठीक है। ये थी मुगल विषय, मुगल चित्रों में एक विशेषता सभी चित्र, जो कि मूल रूप से मुगल कला की ही then है। इसके अलावा युद्ध के दृश्य, दरबार दृश्य, उत्सवों के दृश्य, ये प्राकृतिक दृश्य, ये सब जो था मुगल दरबार में हुआ, मुगल कला में बनाए गए ये वाले चित्र। इसके अलावा पोथी चित्रण जो हुआ वो मुगल कला की देन है, मतलब ग्रंथ चित्रण सबसे ज़्यादा कहाँ हुआ, किताबों के अंदर चित्र कहाँ बने, मुगल कला में बने, है ना। जैसे कि बाबरनामा में बने, अमीर हमजा जिसको दास्तान अमीर हमजा या हमजा नामा बोल देते हैं, अकबरनामा, शाहनामा, जफरनामा, रामायण, दीवान हाफिज़, तूतीनामा, यार दानिश, तारीख़ खानदान तैमूरिया, बकियात बाबरी, रामायण, रज़मनामा जो कि महाभारत का ही दूसरा नाम है, नल दमयंती, पंचतंत्र जिसको अनवर सुलेही है ना भी बोला जाता है, ये सारे ग्रंथ थे जो बोला जाएगा कि पोथी चित्रण मुगल काल में हुआ। अकबर कालीन चित्रकला के बारे में अगर आप पढ़ोगे तो अकबर जो था वो आ, मतलब बहुत छोटी उम्र में, यानी कि तेरह साल की उम्र में ही गद्दी पर बैठ गया था, क्योंकि उसके पिता हुमायूं की मृत्यु हो गई थी। उसको पता था कि मुझे जो है यहाँ पर शासन करना है और ये मेरी कंट्री नहीं है, क्योंकि मूल रूप से जो उसके पिता या दादा थे वो ईरान से थे, वो हिंदुस्तान के नहीं थे। तो उसको पता था कि अगर मुझे यहाँ पर शासन करना है तो मुझे यहाँ के लोगों को अपना बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए उसने क्या किया कि यहाँ के लोगों को अपना बनाने के लिए उसने उन लोगों के साथ थोड़ा अच्छा व्यवहार किया, बाकी लोगों के मुकाबले, यानी बाबर और हुमायूं के मुकाबले यहाँ के लोगों के साथ अच्छा व्यवहार किया, उनको अपनी नीतियों से और उनकी नीतियों को अपने में मिलाया, हिंदू घरानों में शादी करी, राजाओं के यहाँ पे अपने जो मेन उसके दरबारी थे उनकी शादी कराई, जिससे कि रिश्ते कायम हो सके और वो यहाँ के लोगों पर शासन कर सके। ठीक है, इस तरह से उसने हिंदुस्तान को अपनाया और यहाँ पर उसने शासन किया। इसके साथ ही साथ उसकी जो रुचि थी वो यहाँ के साहित्य और कला में थी। जब वो यहाँ के लोगों को अपनाएगा तो यहाँ के साहित्य को भी अपनाएगा। यहाँ के साहित्य को अपनाने के कारण उसने क्या किया कि जो यहाँ के ग्रंथ थे, जैसे कि महाभारत हो गया, रामायण हो गया, नल दमयंती हो गई, पंचतंत्र हो गई, उन सब का उसने फारसी में अनुवाद कराया और उसके साथ ही साथ उस पर चित्रांकन भी कराया, जिसके लिए उसको ज़रूरत पड़ी हिंदू चित्रकारों की, क्योंकि मुस्लिम चित्रकार तो कथा को, रामायण को नहीं जानते हैं जो उस पर चित्रांकन कर सकें। तो इसलिए उसने अपने दरबार में हिंदू चित्रकारों को भी जगह दी, गुजराती कलाकारों को भी जगह दी और ग्रंथ चित्रण करवाया। सबसे ज़्यादा जो पोथी चित्रण हुआ वो अकबर के समय पर ही हुआ। ठीक है, इसके दरबार में हिंदू, मुसलमान, ईरानी हर तरह के कलाकार थे। इसके समय के कलाकार मीर सैयद अली, अबू समद सिराजी, दसवंत बसावन, बाल मुकुंद मिस्किन आपने इससे पहले पढ़े ही हैं। अकबर चित्र शैली की विशेषता क्या थी? तो अकबर के चित्रों की विशेषता है एक चश्म या डेढ़ चश्म चेहरे। अब एक या डेढ़ चश्म चेहरे क्या होते हैं? जैसे कि हमने ऐसे कोई फेस है और उसको पूरा बनाया, यानी कि अगर उसमें पूरी दोनों आंखें दिख रही हैं तो वो दो चश्म चेहरा है। अगर किसी के फेस को ऐसे बनाया जाए कि उसमें डेढ़ आंख दिखे तो वो डेढ़ चश्म चेहरा है। एक आंख दिखे एक चश्म चेहरा है, सवा आंख दिखे सवा चश्म चेहरा है, और एक चश्म चेहरे से कम बनता नहीं है, है ना, कम से कम एक चश्म चेहरा तो होना चाहिए। तो अकबर के यहाँ पर जो चित्र बने उनमें से कुछ में एक चश्म चेहरा था और कुछ में सवा चश्म, या जैसे आप ये फेस आप देख रहे हो ना, जो आपको यहाँ पर दिख रहा है, इसके अंदर एक ही आंख दिख रही है, तो इस चित्र को, चेहरे को बोला जाएगा एक चश्म चेहरा। ये आपको यहाँ पर ये जो चित्र बना है, बड़ा सा आंखें दिख रही हैं, जैसे यामिनी राय अपनी पेंटिंग बनाते थे, तो ये जो दो आंखें दिख रही हैं, पूरा फेस दिख रहा है, तो ये है पूरा दो चश्म चेहरा।
इसी तरह से डेढ़ दिखेगी तो डेढ़ चश्म चेहरा। ये वर्ड आप समझ गए होंगे। इसके अलावा भाव थे अकबर के समय जो चित्र बने उनके अंदर, अच्छी हस्त मुद्राएं थीं। पुरुषों को जो वेशभूषा पहनाई गई थी, जामा, चाकदार, घेरदार, ऊंचे पजामे, पगड़ी थी। स्त्रियों को कश्मीर व राजस्थानी वेशभूषा में चित्रित किया गया था। उनके वस्त्रों में सिकुड़न, पशु पक्षियों के चित्रों में स्वाभाविक आ, मतलब उनके पशु पक्षियों के चित्र भी जो हैं वो स्वाभाविक और सराहनीय बनाए हुए हैं। कैसे रंगों का प्रयोग हुआ? तो चमकदार रंगों का प्रयोग हुआ, ठीक है। कौन कौन से रंग? हींगुल, गुलाबी, हरे रंग, बुझे हुए रंगों का प्रयोग किया गया, यानी कि मिश्रित कलर प्रयोग में लाए गए। इन चित्रों में भावों को अभिव्यक्ति दी गई है। चित्र सजीव प्रतीत होते हैं, अच्छे अलंकरण हैं, बारीक लाइन इसके अंदर बनाई गई है मुगल कला में। हाशिया बेटा देखो, जैसे अब आप यहाँ पर ये चित्र देख रहे हो तो इसके चारों तरफ ये जो बॉर्डर छोड़ा हुआ है इसको हाशिया बोल देते हैं। आप ऐसे कभी ड्राइंग अगर आप करते हो तो चारों तरफ ऐसे बॉर्डर बना देते हो तो वही चीज़ हाशिया कहलाती है। तो हाशिए का अलंकरण करते थे ये लोग, यानी कि मुगल कला में। हाशिया मुगल कला की ही देन है, इससे पहले कोई भी कला में हाशिए नहीं बने हैं। बेल बूटे, मानव आकृति, ठीक है, ये सारी जो थी इनके अलंकरण के तरीके थे। कहीं कहीं ये फारसी भाषा में से कुछ कुछ लिख दिया करते थे अकबर के समय पे। अब अगर बारी आए जहांगीर काल की, तो जहांगीर अकबर का बेटा था। कला उसको विरासत में मिली थी क्योंकि उसका पत, उसका जो पिता था वो भी कला के प्रति जागरूक था, तो इसके अंदर भी बचपन से ही कला आ गई। इसके साथ ही साथ इसको जो था प्रकृति से भी प्रेम था, तो इस वजह से जो अकबर के समय जो चित्र थे वो पोथियों में बने, ग्रंथों में बने, हिंदू ग्रंथ के फारसी में अनुवाद हुए और उन पर चित्रांकन हुआ, लेकिन वहाँ पर प्रकृति का विलोप था। जहांगीर ने क्या किया, उसने खुले एनवायरनमेंट में चित्र बनवाए, यानी कि उसके चित्रों में प्रकृति पर विशेष महत्व दिया गया। उसने पोथियों पर चित्रण कम कराया और उन्मुक्त चित्र यानी मुक्त चित्र अधिक बनाए, जिसके अंदर प्रकृति चित्रण अधिक था। ये अंतर था अकबर और जहांगीर की कला में। इसके अलावा जहांगीर के जो चित्र थे वो अकबर की तुलना में, जैसे अकबर ने तो पोथी चित्र करवाया, तो सिंगल चित्र जो थे वो जहांगीर ने ज़्यादा बनवाए अकबर की तुलना में, और बहुत सुंदर चित्र भी बनवाए। जहांगीर के दौर की कला को ही मुगल कला में मतलब ऐसे बहुत ज़्यादा फेमस या फिर स्वर्ण काल या फिर मतलब ऐसे बढ़िया पीरियड कला की दृष्टि से जहांगीर का कहा गया है।
जहांगीर काल में जो चित्र में रेखाएं हैं वो बारीक हैं, कोमल हैं, लचकदार हैं, प्रभावपूर्ण हैं, सजीव है और हल्के रंगों का प्रयोग जहांगीर काल की कला में हुआ, जैसे हल्का गुलाबी, सफ़ेद, सोने और चांदी के रंगों का भी प्रयोग हुआ। अब टॉपिक कौन-कौन से हैं जो जहांगीर के समय पर चित्रण हुआ? तो भिक्षुक, साधारण जनजीवन, सूफी संत, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, शिकार, दरबार, तड़क भड़क वाले चित्र या फिर सभी चित्र या फिर उत्सव चित्र, व्यक्ति चित्र। ठीक है, अब जहांगीर कालीन चित्रकार कौन कौन है? तो आका रजा, अबुल हसन, मोहम्मद मुराद, बिसन दास, शालीवाहन, फारूक बेग, गोवर्धन, विचित्र दौलत, उस्ताद मंसूर और नादिर ये जहांगीर कालीन चित्रकार हैं। इस समय जो थी, जो चित्रकला थी वो ईरानी प्रभाव से मुक्त हो चुकी थी। रेखाएं कोमल थी, माहीन थी, पशु पक्षियों का स्वाभाविक चित्रण था। एक चश्म चेहरे इस समय बने थे, रंगों की तड़क भड़क कम थी, सूफियानापन अधिक था, स्वर्ण रंगों का प्रयोग हुआ था। हाशिए जो थे अब पहले से ज़्यादा सुंदर बनाए जाने लगे थे। जहांगीर के बाद बेटा शाहजहां काल में जो चित्रकला हुई वो यहाँ पर मेंशन नहीं है, लेकिन अगर मैं थोड़ा सा बताऊं तो शाहजहां का जो पीरियड था उसके अंदर सबसे ज़्यादा चित्र बने। अकबर काल से भी ज़्यादा चित्र जहांगीर काल में बने, जहांगीर से भी ज़्यादा चित्र जो बने शाहजहां काल में बने, लेकिन उनकी जो चित्रों में गिरावट आ गई। ठीक है, मतलब जैसे अगर किसी जगह पे कोई माल बन रहा है, कोई वस्तु का उत्पादन चल रहा है, तो अगर वो ज़्यादा मात्रा में उत्पादन किया जाए तो उसकी जो क्वालिटी है उसमें गिरावट आ जाती है ना। इसी तरह से शाहजहां काल में चित्र तो बहुत बने, कारखानों में चित्र बनने लगे, छपने लगे, सब काम होने लगे, लेकिन उनकी क्वालिटी जो है वो डाउन हो गई। और अकबर के समय पे क्या हुआ, बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। सॉरी, अकबर बोल रही हूँ मैं, औरंगजेब के टाइम पे क्या हुआ, बिल्कुल ही ख़त्म हो गया, क्योंकि इन जनाब का चित्रकला से दूर दूर तक कोई नाता नहीं था और ये कट्टर सुन्नी मुसलमान थे और इनको कला से नफरत थी, कलाकारों से नफरत थी। इनसे जितना भी कला को नष्ट किया गया इन्होंने किया। जो इनके दादा परदादाओं ने, पिताओं ने जिस कला को सहेजा उसको बर्बाद करने का काम औरंगजेब ने किया। अब औरंगजेब के बाद मुगल कला की विशेषताएं। तो विशेषताओं में क्या है, दरबारी शान शौकत, बादशाहों की रुचि, सभी चित्र इनके फेमस रहे। इसके अलावा इन्होंने कथाओं पर चित्रांकन करे, ग्रंथ चित्रण किए, बाबरनामा, शाहनामा, ठीक है, जो कि इन्होंने ईरानी शैली में बनाया।
सभी चित्र जो हैं इनके बहुत ज़्यादा फेमस थे। मुगल कला की मूल देन सभी चित्र ही था। इसके अतिरिक्त दरबारी चित्र, प्रकृति चित्र, सभी चित्र को बादशाह की निगाहों में ऊंचा उठाने के लिए उसमें आकर्षण और स्वाभाविकता को मिक्स किया जाता था। दरबारी शान शौकत, ऐतिहासिक घटनाओं पर भी चित्र बने, उत्सवों पर भी चित्र बने और सलीम का जन्म जो चित्र है वो बहुत ज़्यादा फेमस चित्र है, अकबरनामा का चित्र है जो अकबर के समय पे बने थे। इसके अलावा दारा शिकोह की बारात एक फेमस चित्र है। पंचतंत्र का जो अनुवाद इन्होंने किया जिसको अनवर सुलेही के नाम से जाना जाता है, बहुत ज़्यादा फेमस पोथी चित्रण है, ये भी अकबर के समय पर हुआ था। प्रकृति चित्रण में जहांगीर के समय पर पेड़ पौधे, पशु पक्षियों की सजीवता को मूल रूप से चित्रित किया गया है। रंगों में एक विशेष प्रकार की चमक मुगल काल के चित्रों में देखा जा सकता है, क्योंकि मिश्रित रंगों का प्रयोग हुआ है तो बहुत से कलर इन्होंने एक दूसरे में मिक्स करके बनाए हैं। बहुत ही सूफियाना और आंखों को ठंडक देने वाले रंग मुगल कला में प्रयोग में लाए गए हैं। हाशिया सुसज्जित करना, चित्र के साथ हाशिया बनाना मुगल कला की निजी विशेषता थी और ये भारतीय कला में मुगल कला की ही देन है। और इन हाशियों को बाद में बेल बूटों से, खग, मृग, मानव आकृतियों से सजाया जाता था। अगर हम बात करें राजस्थानी और मुगल शैली की, तो जो राजस्थानी शैली है वो धार्मिक कथाओं पर आधारित है, यानी कि राधा और कृष्ण पर आधारित है। लेकिन जो मुगल कला है वो मूल रूप से दरबारी कला है, वहाँ पे दरबारी शान और शौकत को दिखाया गया है। ठीक है, राजस्थानी जो शैली है वो पूर्ण रूप से भारतीय है, मतलब उसके अंदर किसी भी कला का मेल नहीं है। और जो मुगल कला है वो भी पूर्ण रूप से भारतीय है। क्यों? क्योंकि इसकी जो शुरुआत करी थी वो ईरानी और भारतीय कलाकारों ने मिलकर करी थी। ऐसी कला इससे पहले कहीं पर भी नहीं बनी। बेशक कलाकार मुस्लिम थे, लेकिन बनी मुगल दौर में ही है वो कला, इससे पहले कहीं पर भी नहीं बनी, इसलिए मुगल कला को भी भारतीय कला के नाम से ही जाना जाता है। अब हम पढ़ेंगे बेटा मुगल कालीन चित्र जो आपसे पूछे जा सकते हैं आपके CUET के syllabus में है। तो सबसे पहला चित्र है बेटा कबीर और रैदास का चित्र। बेटा आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसके अंदर दो, मैं बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में आपको नहीं बताने वाली हूँ, सिर्फ ज़रूरी चीज़ें आप पढ़ोगे तो इसके अंदर दो मानव आकृति हैं, एक कबीर है और दूसरा रैदास है।
उस्ताद फ़कीरुल्लाह खान ने इस चित्र को 1640 ईस्वी में शाहजहाँ के टाइम पर टेम्परा तकनीक में बनाया है, जो कि आज की डेट में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है। चित्र को आप अच्छे से देख लेंगे और डिटेलिंग इसकी याद कर लेंगे। सेकंड चित्र है आपका कृष्ण गोवर्धन पर्वत को उठाते हुए। तो बेटा ये मिस्किन इसके चित्रकार हैं, अकबर के साम का चित्र है, टेम्परा तकनीक में बना है, राष्ट्रीय संग्रहालय में रखा हुआ है और कागज पर जल रंग से बना है। चित्र को आप इसको भी देख लीजिए, गोवर्धन धारी श्री कृष्ण। यहाँ पर श्री कृष्ण है जिनको पीली धोती में नीले रंग से चित्रित किया है उनकी बॉडी को, और उन्होंने अपने हाथ से एक पूरे पर्वत को उठा रखा है और उस पर्वत के ऊपर बहुत से पशु पक्षी पेड़ पौधे बनाए हुए हैं और उस पहाड़ के नीचे जो है बहुत सारे लोग खड़े हुए हैं, जानवर भी खड़े हुए हैं, छोटे बच्चे भी खड़े हुए हैं जिनको श्री कृष्ण बचा रहे हैं बारिश से। ठीक है बेटा। तीसरा चित्र जो आपके syllabus में है वो है बाबर सोन नदी पार करते हुए। ये जगन्नाथ का चित्र है, अकबर के टाइम का है, टेम्परा। देखो बेटा बार बार आ रही है टेम्परा तकनीक। टेम्परा तकनीक क्या होती है मैंने पहले भी बताया है। पारदर्शी रंगों को अपारदर्शी बनाने की टेक्निक को टेम्परा तकनीक बोलते हैं। यानी कि अगर मूल रंग में हम सफ़ेद या फिर गहरा भूरा रंग मिला दें तो जब वो अपारदर्शी हो जाएंगे तो वो चीज़ टेम्परा कहलाएगी। तो मुग़ल कला में मिश्रित रंगों का प्रयोग हुआ ही है, उन्होंने एक रंग को दूसरे रंग में मिला के ऐसे मिश्रित रंग बनाया ही है, तो टेम्परा तकनीक में बना है। कौन सा चित्र? बाबर सोन नदी प्राप्त करते हुए राष्ट्रीय संग्रहालय में रखा हुआ है, कागज पे बना है और 1598 ईस्वी में चित्रकार जगन्नाथ ने इसको बनाया है और यहाँ पर आप इस चित्र को देख सकते हैं। ठीक है, नीचे नदी बना रखी है, आसपास छोटी मोटी नाव है जिसमें उनके सामंत वगैरह सिपाही बैठे हुए हैं और एक बड़ी सी नौका है जिसके ऊपर बड़े से सिंहासन पे किसको, बाबर को बैठे हुए दिखाया है। चौथा चित्र है बेटा जहांगीर मैडोना यानी मदर मैरी, मैडोना को पकड़े हुए। ये चित्र बेटा अबुल हसन ने बनाया है और अबुल हसन के इसी चित्र पर इनको नादिर उल अस्र की, नादिर उल जमा की उपाधि प्रदान की थी। किसने? जहांगीर ने। मतलब कि अबुल हसन जहांगीर का फेवरेट चित्रकार था और ये चित्र भी उसी ने बनाया है टेम्परा तकनीक में 1620 में, और ये वाला चित्र भी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है। इस चित्र को भी आप देख लीजिए, हाशिया कितना बड़ा हाशिया बना रखा है, सुंदर बेल बूटों से सजा हुआ, उर्दू फारसी में ऐसा कुछ कुछ लिखा हुआ है और बीच में है जहांगीर जिसके सीधे हाथ में उसने एक चित्र को पकड़ा हुआ है जो कि मैडोना है।
इसके बाद बेटा पांचवा चित्र जो आपको दिया गया है वो है दारा शिकोह की बारात। ये वाला चित्र हाजी मजनी ने बनाया है, 1740 से 50 में बनाया है। मुगल शैली में टेम्परा तकनीक राष्ट्रीय संग्रहालय में रखा हुआ है। ये चित्र आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जो ये हरा सा आपको प्रकाश पुंज नजर आ रहा है, ये है कौन? शाहजहाँ। और ये है उसका बेटा दारा शिकोह जिसकी बारात निकल रही है। और ये यहाँ पर ये साइड मतलब जो आपको राइट साइड में दिख रहा है ये है वधू पक्ष, जहाँ पर कुछ महिलाएं भी ऐसे स्वागत के लिए आई हैं। और ये जो आपको राइट साइड में दिख रहा है ये है इनका बारात, ठीक है। और ये है महल जहाँ पे कुछ महिलाएं चढ़ी हुई हैं। ये आकाश में आतिशबाजी हो रही है, ढोल नगाड़े बज रहे हैं और यहाँ पर लोग नाच रहे हैं। कहाँ पे? वधू पक्ष में, ठीक है बेटा। बहुत सारी आकृतियाँ और बहुत अच्छा चित्र है ये। छठा चित्र जो आपके syllabus में है वो बाज पक्षी विश्रामी पर। चित्र को ही देख लीजिए सबसे पहले, कितना ही सुंदर है। ऐसे पहले तो बेल बूटों से उन्होंने इसके हाशिए को सजा रखा है और यहाँ पे देवनागरी लिपि में जहांगीर बादशाह बादशाह लिखा हुआ है। बहरी नामक बाज यहाँ पर चित्रित किया गया है। ये वही बाज है जो उपहार स्वरूप में दिया गया था जहांगीर को। चित्र का जो टाइम पीरियड है जहांगीर काल है, टेम्परा तकनीक है, राष्ट्रीय संग्रहालय में रखा हुआ है। सोलह सौ अठारह उन्नीस में मंसूर ने इस चित्र को बनाया था कागज पे जल रंग से। साइड में उत्तम भी लिखा हुआ है, इसीलिए इसको उत्तम बाज या बहरी बाज के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है बेटा, तो ये थे छह चित्र जो कि आपसे जहांगीर काल, सॉरी मुगल काल में आपके syllabus में दिए गए हैं, जिस पे कि आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बेटा हमने दो चैप्टर आपके CUET syllabus से पढ़ लिए हैं, राजस्थानी शैली और मुगल शैली। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसे ना एमसीक्यू क्वेश्चंस या वन वर्डेड क्वेश्चंस लेकर के आऊँगी, जिससे कि आपके ये दोनों टॉपिक क्लियर हो जाएंगे। इसके साथ ही साथ हमारी नेक्स्ट वीडियो पहाड़ी कला पर होगी। आशा करती हूँ बेटा आपका मुगल कला का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हुआ होगा, आपको काफ़ी हद तक समझ आया होगा। बच्चे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, मेरी वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। बेटा अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।